हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज के अपनी इस रीडिंग में कि आपके जो पर्सन हैं वो आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे थे आज सुबह सुबह, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही रहेगा। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है और कलेक्टिव रीडिंग है। इस बात का पूरी तरीके से आपको ख्याल रखना ही रखना है, ठीक है। सो ध्यान रखिएगा प्लीज़, <laughs> रिक्वेस्ट है आप सबसे। चलिए मैं आप सबके लिए आज रीडिंग करने वाली हूँ। थोड़ा सा आज कार्ड चेंज करते हैं। मैं आज इस डेक से ही यूज़ करती हूँ, इस डेक का ही यूज़ करती हूँ सबसे पहले, बाद में हम दूसरे कार्ड्स यूज़ करेंगे, ठीक है। तो रीडिंग का टॉपिक आपको बता दिया मैंने। और जिनको मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है, चाहे कुंडली रीडिंग लेनी हो, कुंडली रीडिंग मैंने आपको पहले भी बताया कि मैं कैसे करती हूँ, ठीक है। कुंडली रीडिंग में आपको पीडीएफ फाइल दी जाती है, इसमें सब कुछ मेंशन रहता है, ठीक। तो थोड़ा सा मतलब ब्रीफ नहीं होता है, ये डिटेल में होता है, इसमें आप, आप आराम से पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो वैसा पीडीएफ फाइल दिया जाता है, साथ ही साथ आप जो क्वेश्चन पूछना चाहते हो वो क्वेश्चन भी आप कर सकते हो, ठीक। तो कुंडली रीडिंग के फ़ायदे ये हैं। Tarot card reading तो आप लेते ही हो, आप ले सकते हो Tarot card reading मुझसे। अगर आपको एक्यूरेट रीडिंग चाहिए तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे, ठीक है। चलिए अब हम करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। अगर आप अपनी लव लाइफ में जो है लव लाइफ से परेशान हो तो मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूँगी, क्या? ये पेंडेंट लेने का, ये पेंडेंट लेने का, ठीक है। क्योंकि अब जो है न्यू मून आ रहा है, ठीक है। अब अमावस्या के बाद फिर से न्यू मून आएगा और न्यू मून में आपको ये जो पेंडेंट है इसको कैसे मैनिफेस्ट करना है, इसे अपने लव वन को कैसे अपने पास बुलाना है, ये मैं आपको बताऊंगी। इस पेंडेंट के द्वारा आपका लव वन आएगा आपके पास दौड़कर, ठीक है। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं, ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है और किया है, मेरा खुद का अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैं आपको अपना मतलब मैं पर्सनली जो है ये एक्सपीरियंस कर लेती हूँ, उसके बाद से ही किसी को कोई भी स्टोन प्रोवाइड करती हूँ। तो ये जो है ये देख रहे हो आप लोग, है ना। तो ये फुल मून के बाद, फुल मून के बाद अभी अमावस्या आने वाली है। अमावस्या के बाद से न्यू मून जब स्टार्ट होगा तब इसको हम मैनिफेस्टेशन करेंगे, ठीक है। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं फुल मून के पहले, मतलब कि सॉरी न्यू मून के पहले आप तक पहुंच जाता है तो अच्छी बात है, ठीक है। क्योंकि ये जो आप लोगे ना, ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा ही करेगा, ठीक। जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी उस तरीके से आपने किया तो ठीक। तो अगर आप लेना चाहते हो ये पेंडेंट तो ज़रूर लीजिए दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करके। रोज़ क्वार्ट्ज है ये और लव लाइफ के लिए है स्पेशली, आपके हार्ट प्रॉब्लम के लिए है, हेल्थ के लिए भी है। प्लीज़ मुझे गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंड सिस्टर्स।
ओके ओके, चलिए देखते हैं, कार्ड्स निकालते हैं। ओके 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 ओके, चलिए ठीक है। आज सुबह सुबह वो क्या सोच रहे थे आपके बारे में? Okay, bottom of the deck देख लेते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है सेवन ऑफ वैंड्स। सबसे पहले तो यहाँ पे ऐसा दिख रहा है आप दोनों के बीच, आप अपने पर्सन को कॉल करते हो, मैसेज करते हो, लेकिन ये पर्सन रिसीव नहीं करते हैं, इग्नोर कर देते हैं टोटली। ठीक, ये पर्सन टोटली इग्नोर कर देते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं इनको लगता है कि मैं उसको डील नहीं कर पाऊँगा, आपको ये पर्सन डील नहीं कर पाएंगे। इनको हमेशा लगता है, इनको लगता है कि ये पर्सन आपके साथ अपने रिलेशनशिप को लेकर के एकदम से जो है ना प्रॉब्लम में घिर जाते हैं। मतलब कि अभी भी फ़िलहाल इनके ज़िंदगी में प्रॉब्लम ही चल रही है और इस प्रॉब्लम में फ्रस्ट्रेट होकर के ये आपका कॉल मैसेज का कोई रिप्लाई नहीं करते होंगे, आपको ब्लॉक भी कर दिया होगा इस पर्सन ने परेशान होकर के, क्योंकि इस पर्सन के लाइफ में ऑलरेडी परेशानी चल रही है। देख रहे हो कितना मेहनत कर रहा है ये बंदा या बंदी जो भी है, ठीक है। तो यहाँ पे मेहनत मेहनत किया जा रहा है क्योंकि आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए ये बंदा भी परेशान है, ये बंदा या बंदी जो भी है आपका पर्सन, ठीक है, वो परेशान है और उनका भी है कि एफर्ट डाला जाए, एफर्ट डाला जाए तो रिलेशनशिप आगे बढ़े, है ना। तो वो भी है इस पर्सन का। सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है, two of coins, three of coins, यहाँ मेरे पास king of cups, sorry knight of coins, king of coins, hermit, page of swords, two of wands, ace of coins, five of coins. हम्म ठीक है, तो कार्ड्स यहाँ पे ये हैं। साइन बता देती हूँ आपको, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. यहाँ है मेरे पास Aries, Leo, Sagittarius and Gemini, Libra, Aquarius, यानी कि पूरे के पूरे साइन अवेलेबल हैं हमारे पास। ठीक, बात करते हैं आपके कार्ड्स की कि आपके कार्ड्स क्या बता रहे हैं। तो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं आपके कि आपके जो पर्सन है सुबह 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 ये पर्सन को कुछ पुरानी बातें याद आ गई थी, वो कुछ पुरानी बातें, कुछ पुरानी यादें जो आप दोनों से रिलेटेड हैं और बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं हमारी लाइफ में जो कि हमें झकझोर के रख देती हैं। कहते हैं ना कि हम झकझोर के हमें रख दी हैं कुछ चीज़ों ने, तो वहाँ पे वो मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन का एकदम से क्लियरली दिख रहा है कि ये पर्सन बहुत बहुत परेशान है, बहुत परेशान। ये पर्सन थर्ड पार्टी सिचुएशन में है। अगर आपको पता है कि आपका पर्सन और आप दोनों थर्ड पार्टी सिचुएशन से डील कर रहे हो, यानी कि आप दोनों की लाइफ में थर्ड पार्टी आ चुकी है, तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन परेशान है आपके बारे में सोच करके, आपके बारे में बहुत ज़्यादा डीपली सोच करके परेशान है। ये इतना ज़्यादा डीपली सोच रहे हैं, इतना ज़्यादा डीपली कि आप खुद भी नहीं सोच सकते कि ये कितना ज़्यादा डीप लेवल की थिंकिंग करते हुए दिख रहे हैं। सुबह नींद खुली, सुबह नींद खुलने के बाद ये पर्सन आराम से कहीं अकेले में बैठ गए, चाहे पार्क हुआ, रूम हुआ, छत पे हो गया, ये पर्सन बस आराम से बैठ गए वहाँ पे। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये पर्सन इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा उदास आज सुबह सुबह हुए कि मतलब इनकी सुबह आज अच्छी नहीं गुजरी है, क्योंकि इनको सुबह उठते ही क्या हो रहा था फील कि इनको जो है, इनको जो है, जो तकलीफ़ अभी हो रही है वो शायद कभी ना हो, जो तकलीफ़ों का सामना ये पर्सन अभी कर रहे हैं वो शायद कभी ना करे, क्योंकि जो तकलीफ़ें हैं ना वो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा एक अंदर से हिला देने वाली तकलीफ़ है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन बहुत परेशान है। आज सुबह सुबह ही इनको लग रहा था कि जैसे कि कुछ ख़त्म हो गया है। इन्होंने कुछ ख़राब सपने भी देखे होंगे आपको लेकर के, और आपने भी देखे होंगे। आपका भी आज सुबह सुबह मन नहीं लगता होगा, आज भी, आज सुबह सुबह अपने आप को आप भी कहीं बिजी रखने की कोशिश कर रहे होंगे। लेकिन ये पर्सन जो है, ये पर्सन जो है यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा लो फील कर रहे थे। ये पर्सन उसी समय सोच रहे थे कि मुझे डिसीज़न ले लेना चाहिए, मुझे डिसीज़न ले लेना चाहिए, क्योंकि ये पर्सन की खुशी और इन, इस पर्सन का दुख अब इनके हाथ में है। क्यों इनके हाथ में है? तो आपने तो पूरा अपनी जान लगा दी, आपने पूरा पूरा पूरा, ठीक है। और मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पर्सन आपको उस तरीके से डील ही नहीं कर पाते थे, उस तरीके से आपको बता ही नहीं पाते थे अपने दिल की भावनाएं, जिस तरीके से शायद ये पर्सन अगर बता देते तो आप इन और और ज़्यादा इनसे खुल के बातें कर रहे होते। यहाँ पे ऐसा मुझे फील हो रहा है कि आपके जो पर्सन है ना, मुझे बहुत ज़्यादा एक फीलिंग्स हाइड करने वाले पर्सन है ये पर्सन। इतना ज़्यादा फीलिंग्स को हाइड करते हैं, इतनी ज़्यादा लो एनर्जी है इनकी। ये पर्सन ने आपको बहुत तरसाया है, बहुत ज़्यादा तरसाया है, आपको टोटली इग्नोर किया है। आपके पर्सन ने मुझे यहाँ पे फील होता है जैसे आ, ये पर्सन ये पर्सन के अंदर उतनी ज़्यादा मैच्योर एनर्जी नज़र नहीं आ रही है। जब आपके पर्सन आपके साथ रिलेशनशिप में रहे हैं, जब आपके पर्सन ने आपको जो है आपके साथ जब डील कर रहे थे ये पर्सन, मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खालीपन सा महसूस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि आज सुबह सुबह ही जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये पर्सन बहुत अकेलेपन में बैठे हुए थे, बहुत ज़्यादा खालीपन सा, अधूरापन सा महसूस हो रहा था इस पर्सन को। मुझे यहाँ पे ये पर्सन ये पर्सन का ऐसे दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन कमिटमेंट देने से इतना डरते थे, इतना ज़्यादा डरते थे कि आपको कभी भी उस तरीके से आ, मतलब आपको हमेशा ही इग्नोर कर दिया, आपकी बातों को हमेशा ही इग्नोर कर दिया। आपके पर्सन आपको कुछ और बोलना चाहते थे उस टाइम, लेकिन बोल कुछ और देते थे। इनका मुझे प्रॉब्लम ये दिख रहा है। लेकिन साथ ही साथ मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये जो पर्सन है ना, अब फ़िलहाल जैसे कि कार्ड्स आए हैं तो कार्ड्स क्लियर बता रहे हैं कि अब जो है आपके पर्सन आपकी वैल्यू को भी आइडेंटिफाई कर रहे हैं और अब जो है आपको जितना समझना चाहिए था उससे कहीं ज़्यादा समझने की चाहत हो रही है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि ये पर्सन जो है एक पर्टिकुलर एरिया, ठीक है, मतलब इनका जो दिल है ना, इनके दिल से कोई बात निकलवा लो, ये आपके लिए पॉसिबल नहीं है ना, नहीं हो सकता, ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप इनके दिल से वो बातें निकलवा लो, ठीक। यहाँ पे ये पर्सन जो है आपको सोशल मीडिया के थ्रू देखने की कोशिश, जानने की कोशिश, आपके बारे में आप क्या कर रहे हो, आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, वो हमेशा कोशिशें इनकी जो है लगी रहती हैं, ठीक। और मुझे यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि ये जो पर्सन है आपके, देखो ये पर्सन आपको अगर आप सोशल मीडिया के थ्रू कनेक्ट हो तो आपको ये देखेंगे ही देखेंगे। लेकिन अगर आप सोशल मीडिया के थ्रू कनेक्ट नहीं हो तो ये पर्सन आपके बारे में पता करते रहते हैं कि क्या है, क्या चल रहा है आपकी लाइफ में। देखो ये पर्सन ने इंतज़ार बहुत करवा लिया, आप दोनों के बीच में दूरी बहुत आ गई है और अब, अब ऐसा दिख रहा है कि अब आपके पर्सन आपके साथ फाइनली ये पर्सन को लग रहा है कि अब ये जो दूरियां आ गई हैं, अब जो ये एनर्जी आई है हम दोनों के बीच में, इसको ख़त्म करने का वक्त आ चुका है। अब इस पर्सन को लग रहा है जैसे कि दूरियां जितनी जल्दी ख़त्म हो उतना ज़्यादा बेहतर होगा, उतना ज़्यादा बेहतर रिजल्ट आएगा आप दोनों के बीच में। देखो ये पर्सन अपनी तरफ से, अपनी तरफ से मुझे फील होता है कि बहुत ही जल्द एक सॉलिड ऑफ़र लेकर के आ रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉलिड ऑफ़र, ऐसा ऑफ़र जिसका शायद आप इंतज़ार कर रहे थे <laughs> है ना। तो ऐसा ही ऑफ़र आपके पर्सन आपको जो है आपके पास लेकर के आ रहे हैं, ठीक। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि दो साल का इंतज़ार भी रहा है शायद आपका, तो अब जो है फाइनली दो साल के इंतज़ार में अब ये इंतज़ार भी ख़त्म होने वाला है और इंतज़ार ख़त्म होकर के ये आपका रिलेशन आगे तक जाना चाहिए मेरे अनुसार से, ठीक है। चलिए मैं कार्ड्स और कुछ निकाल लेती हूँ, देखती हूँ कि क्या कुछ कार्ड्स हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है ना मुझे कुछ और एनर्जी चाहिए क्या, ताकि मैं आपको और क्लियर तरीके से बता सकूँ, ठीक है। कार्ड्स निकाल लेते हैं यार। Okay, first card, second, fourth, fifth card निकालेंगे हम, ठीक है। पांच कार्ड निकालेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि क्या है। Bottom of the deck, okay, clarity of belief का कार्ड है, नंबर वन का कार्ड है, बहुत ही अच्छा सा कार्ड आया है नंबर वन, यानी कि सक्सेस का कार्ड आया है, सक्सेस की एनर्जी, ठीक है। ये पर्सन का दिख रहा है कि आपके लिए जो इनकी एनर्जी है अब इनको पूरी तरीके से समझ में आ रहा है, पूरी तरीके से कि ये जो सक्सेस है, जो आ, इनको सक्सेस मिलेगी इस रिलेशनशिप में, ये कैसी मिलेगी, कब मिलेगी, है ना, इनको पूरी तरीके से अब समझ में आने लगा है। ओके, तो फिर यहाँ पे आ गया टू ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड। देखो मैंने आपको पहले भी कहा कि ये जो पर्सन है कंफ्यूज रहने वाले हैं, और यहाँ पे देखो ये पर्सन के लिए फिर कार्ड वही आ गया कि ये पर्सन जो है काफ़ी कंफ्यूजन में रहें। सुबह सुबह इनकी जो कंफ्यूजन थी ये ख़त्म ही नहीं हो रही थी, ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। ये पर्सन को कैसे हो, ये क्रॉस रोड पे खड़े हैं ये पर्सन, अभी भी ये पर्सन को मैं देखूँ तो ये पर्सन क्रॉस रोड पे ही खड़े हैं और आपको लगता होगा कि ये पर्सन अब क्लियर हो चुके हैं, आपको जस्टिस नहीं दे रहे हैं ये पर्सन, बिल्कुल भी जस्टिस नहीं दे रहे हैं ये पर्सन। जस्टिस देने वाली एनर्जी ही नहीं है, जस्टिस नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि इनको खुद कॉन्फिडेंस नहीं है अंदर से।
मुझे यहाँ पे ऐसा लगता है कि आपने इस रिलेशनशिप में बहुत बहुत डाला है, बहुत एफर्ट डाला है। आपने अपनी जी तोड़ मेहनत इस रिलेशनशिप में लगाई, जी तोड़ आपने मेहनत करी है, जी तोड़ आपने दिखाया है कि आपके लिए ये जो रिलेशनशिप है ये कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये रिलेशनशिप आपके लिए। और आपने जिस तरीके से इस पर्सन के लिए किया है, इस तरीके से करना हर किसी के बस की बात नहीं होती है, ठीक। तो यहाँ पे दिख रहा है कि अब जो है फाइनली आप यही सोच रहे हो कि मुझे इस रिलेशनशिप में, इस रिश्ते को आगे लेके जाना है तो कैसे लेके जाना है। आपके पर्सन भी इसी इसी पे सोच विचार करते हुए दिखाई दे रहे हैं, मुझे काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी फ़िलहाल अगर मैं देखूँ ना तो आपके पर्सन एक अलग सी एनर्जी में आ चुके हैं, यानी कि अब इनके अंदर वो स्ट्रेंथ, वो पावर, वो फीलिंग्स जो कि आपको साथ ये पर्सन को शेयर करना चाहिए, वो इनको फील होती हुई दिखाई दे रही है। मतलब इनको समझ में आ रहा है कि अब जो है रिलेशनशिप में कैसे क्या करना है। इस तरीके से डीमोटिवेट हो करके ये पर्सन ऐसे नहीं रह सकते। डीमोटिवेट तो आपको भी कर दिया है इस पर्सन ने, खुद भी हुए हैं। और यहाँ पे सुबह सुबह कहते हैं ना कि जब यादों की बारात निकलती है ना तो हमें ले करके उस बारात में हम कहाँ चले जाते हैं हमें पता नहीं चलता। तो वो सुबह सुबह इनकी जो याद है, आपकी जो याद है, इस पर्सन को इस तरीके से परेशान कर रही थी कि ये पर्सन अपने आप को भूल चुके थे सुबह सुबह ही। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पेन होता है इस पर्सन को सुबह सुबह आपके लिए जो इनकी फीलिंग्स हैं, जो इमोशंस हैं, ये कंट्रोल करना और कंट्रोल करके अपने चेहरे पे ये जो नया मास्क है उसको लगाना, यानी कि हंसता हुआ चेहरा दिखाना, इस पर्सन के लिए भी आसान नहीं है। ये पर्सन के लिए आसान बिल्कुल भी नहीं है। कैसे आसान होगा भाई, कैसे होगा? यहाँ पे ये पर्सन एकदम से उदास उदास है, एकदम परेशान परेशान है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ये जो अटैचमेंट है, डीप अटैचमेंट है ना, ये डीप अटैचमेंट और ज़्यादा डीप अटैच, बहुत ज़्यादा डीप होती चली जा रही है, बहुत ज़्यादा डीप। और यहाँ पे आपके जो पर्सन हैं, देखो कहते हैं ना कि समय सब कुछ सब कुछ बदल देता है, सब कुछ दिखा देता है। तो अब समय ठीक वैसा ही आ गया है, ठीक समय वैसा ही बदल रहा है, ठीक वैसा ही समय बदल रहा है जैसे कि ये जो पर्सन है आपके, वैसे इनकी फीलिंग्स, इनके इमोशंस बदल रही हैं। देखो समय के अनुसार हर कोई बदल जाता है और ये पर्सन के अंदर भी बदलाव आप देखोगे, एकदम हंड्रेड परसेंट आप बदलाव देखोगे।
क्योंकि ये जो पर्सन है ना, आपके बारे में पहले सोचना कोई ज़रूरी नहीं समझते थे, आपको टाइम देना कोई ज़रूरी नहीं समझते थे, आपकी वैल्यू बिल्कुल भी नहीं करते थे। लेकिन अब क्या है, अब इस पर्सन को पूरी तरीके से समझ में आ रहा है आपकी वैल्यू कैसे करनी है, आपको कैसे मैनिफेस्ट करना है। ये पर्सन का देखो अब इतना ज़्यादा दिमाग घुमा है कि ये पर्सन अब आपको मैनिफेस्ट भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि इन्होंने आपको तड़पाया है और अब जो है इनके तड़पने का वक्त आ चुका है, अब इनके तड़पने का सही समय आ चुका है कि अब आप इनको तड़पाओ, ठीक है, इनको तरसाओ कि हाँ तुम देखो, ठीक है, तुम देखो मैं तुम्हें क्या करके दिखाती हूँ। तो वो वाली एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है आपके पर्सन की, ठीक। आपके पर्सन बिल्कुल भी आगे नहीं आ पा रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं। और इनका जो आ, मैं कहूँगी कि ये जो पर्सन है इतना ज़्यादा बदल गए हैं कि आपको खुद को भरोसा नहीं होगा, खुद को भरोसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि ये पर्सन आखिर इतना ज़्यादा कैसे बदल गए, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप दोनों के जो पर्सन हैं, मुझे आप दोनों को कह रही हूँ क्योंकि यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आप दोनों एक दूसरे के लिए इतना ज़्यादा पॉजिटिव हो गए हो अब कि आपको अब चाहे दुनिया हो या जो भी हो, अब आपको कोई अलग नहीं कर सकता, ठीक। तो अब जो है ना ये पर्सन अब आपकी वैल्यू को भी समझ रहे हैं, आपकी एनर्जी को भी समझ पा रहे हैं। और अब फ़िलहाल मैं देखूं तो ये पर्सन इतना ज़्यादा मैं कहूँगी कि इतना ज़्यादा आपने सोचा नहीं होगा उतना ज़्यादा ये पर्सन अब एफर्ट डालने के लिए तैयार हो चुके हैं। इस पर्सन ने सोचा है कि मैं एक डिसिप्लिन बनाऊंगा और डिसिप्लिन बना करके तब इस रिलेशनशिप में काम करूंगा। मतलब पूरा अब एफर्ट डालना है, ज़मीन आसमान एक करना है, इनके एफर्ट में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, कुछ भी नहीं होना चाहिए। इनका जो एफर्ट है, जो एनर्जी है, वो पूरी लगनी है और पूरी लगाना पड़ेगा इस पर्सन को, ऐसा मुझे दिख रहा है, इस पर्सन को फील हो रहा है। ये जो पर्सन है ना आपके, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अपने आप को, अपनी फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रखना चाहते हैं, स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं। और फाइनली ये पर्सन अब यूनिवर्स, एंजल्स, एंसेस्टर्स के ऊपर भी कुछ कुछ यहाँ पे दिख रहा है कि पूरा मतलब एक जो होता है ना कि डिपेंड होना है ना, तो वो भी होते हुए ये पर्सन मुझे दिख रहे हैं। ये पर्सन अब अब आपको ऐसा फील करवा देना चाहते हैं कि आपके जो भी आपने सपने देखे थे इनके साथ, वो इस पर्सन ने पूरे कर दिए हैं और वो सपने पूरे करने के लिए इन्होंने बहुत कुछ किया है, बहुत ही कुछ किया है और आपको पूरी तरीके से रियलाइज़ करवाएंगे ये पर्सन, ठीक है। आपको ऐसा फील करवा देंगे कि हाँ अब जो है ना, मतलब आप आप जैसा अपने सपनों के बारे में सोचते थे ना कि हाँ मेरा पर्सन मुझे ये दे, मुझे वो दे, मुझे टाइम दे, है ना, मुझे प्यार दे, तो वो जो है अब प्यार, इमोशंस, फीलिंग्स, हर एक चीज़ अब ये पर्सन आपके देने को तैयार हो चुके हैं। अब पूरी तरीके से ये पर्सन तैयार हैं। तो मुझे भी जहाँ तक दिख रहा है कि अब आपको टेंशन नहीं लेना चाहिए मेरे अनुसार से। <laughs> ठीक, तो आप टेंशन फ्री रहो। मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से, पूरी ओवरऑल एनर्जी के अनुसार से मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। तो ये है आज की रीडिंग, आपकी रीडिंग। आई होप रीडिंग आपको पसंद आई होगी। और साथ ही साथ गाइस, अगर आप मुझसे कुंडली रीडिंग लेना चाहते हैं, Tarot card reading लेना चाहते हैं, या फिर आप मुझसे ब्रेसलेट लेना चाहते हैं, एक्टिवेटेड क्रिस्टल ट्री पिरामिड लेना चाहते हैं, तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। आपको हर एक जानकारी सटीक दी जाएगी और आप जो है दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे ही सिर्फ कांटेक्ट करें। मेरा तो ऐसे भी जो है वो कमेंट बॉक्स बंद है, तो टेंशन वाली बात नहीं है। आप दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स प्रोवाइड कर दी जाएंगी, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। <laughs> बाय बाय।